स्वागत करता हूं दोस्तों आप से भी का मेरे चैनल टेक्निकल अर्जुन जी में आप यूटूब पर रेगुलर वीडियो बनाते हैं और आप स्कीन रिकोड़र वीडियो भी बनाते हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट और मौस्ट यूजपूर होने लेकिन आप उनसे सेटिस्पाइज नहीं हो पाते हैं हां दोस्तों लेकिन इस जो मैं आपको अप्लिकेशन बताने जा रहा हूं आप उसे 100% सेटिस्पाइज हो पाएंगे और आप अपनी रिकोडिंग इन स्कीन रिकोड वीडियो बहुत इच्छे प्रोफेशन तरीके से बना पाएंगे हां दोस्तों मार्क वाली जो आपने देखिए जो अधिकतर यूटूबर उसी एप्लिकेशन का यूज़ करते हैं जो मैं बताने वाला हूं दोस्तों यदि आप हमारी चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइक करते हैं और साथ साथ बेल आइकन को प्लि क्लिक करना होगा सब्सक्राइब आप क्लिक करते हैं तो आपको टाइप करना होगा वी रिकोर्ड़ आप जैसे सर्च करेंगे तो आपके सामने एक अप्लिकेशन ओपन हो जाएगी जो मैंने भी इंस्टोल कियो और इसी से में स्क्रीन रिकोर्ड़ भी कर रहा हूं आपको अफ यूरे जैसे दिए वी रिकोर्ड़ एप्लिकेशन नाम डाला ए तो उसमें आपको उसका नाम विर्कोर्ड़ नहीं यह आएगा क्योंकि यह आ यह यह नम इसका अपडेट हो चुका है अब लास्ट में आएगा आप वी रिकोडर एडिटर पहले सुरू में आएगा स्क्रीन रिकोडर अप इसकी पहचान कै आप इसे इस तरह के से पहचान सकते हैं जो आपने ये को ये ब्लू वाला एक मिनम आपको मार्क करके दिखा देता हूं ये वाला आप इसको याद रखना है जो आपको ये लिखावा है वीडियो सो इंजोई मोवी वीडियो एडिटर एंड वीडियो मारकर तो मैंने भी इस्टोल की है मैं इसे open करता हूँ, आप इसे install कर लेना, then आप इसके open करना है, तो challenge को open कर लेते हैं, open करने के बाद इसमें कुछ settings आती हैं, वो हमें settings करनी होती है, then हम तभी इसको use कर पाएंगे, कि हम कैसे professional तरीके से use करते हैं, चलिए मैं इसके बारे मैं आपको setting के बारे में बताता हूँ, तो आपको सबसे पहले setting वाला आपको option दीख रहा हूँ, उस पर click करना होगा, आप जैसे इस पर click करते हैं, तो आपके सामने कुछ settings open हो जाएंगी, आपको video orientation इसको auto रखना है, video resolution आप जैसा रख सकते हैं, आप जैसा phone आपको support करता है, आप वैसे रख सकते हैं, आप normal video बनाते हैं, आप 720 या 1080 पिक्सल रख सकते हैं, क्योंकि अगर आप 2K या 4K बनाओंगे, तो बहुत ज़्यादा MB में, GB में बनती है video, जिसे हमारी जब YouTube पर upload करते हैं, बहुत प्रहसान होती है, तो इसमें 1080 या 720 आप रख सकते हैं, मैं अभी इसमें 1080 रखा वाई, आप video quality आप अपने हिसाब से select कर सकते हैं, आप auto रख सकते हैं, या आप अपने manual तरीके से, मैं ने auto किया है, तो आप इसे auto रख सकते हैं, चलिए, आप आपको कुछ इसमें आगे कुछ नहीं छेड़ना है, आगे मैं चल के आपको पताता हूं, record audio यदि आपका ओफ है, तो इसे own कर देना है, यदि आप इस पर watermark आप इसे off ही रहना है, इसको यदि आप इसका themes chance करने चाते हैं, तो chance कर सकते हैं, कोई जुरूत नहीं है, इसकी chance करने हैं, अब नीचे आदेए, इसमें आपको कुछ so touch दिक रहा है, वैसे इसके कोई, आप जैसे इस पर click करेंगे, इसमें क्या होता है, जैसे आप screen पर click करते हैं, तो उसमें bubbles बन जाते हैं, so होता है कि हमेंने इस पर click किया, जिए आप इसे चाहते हैं, इसे open करना चाहते हैं, तो आप इसे open कर सकते हैं, यह आपके settings में, जाके phone के settings में से होता है, तो चलिए, इसमें next option आ रहा है, hide the records window during recording, इसमें क्या होता है कि, आप जब इसको वारा option को आप ओन कर देंगे, तो जो यह बराबर वाला है, यह वाला आपको दिखाई नहीं देगा, यह वाला दिखाई नहीं देगा, जिसमें timing चला है, यह दिखाई नहीं देगा, अब next option आता है, आपको कुछ नहीं करना, यह जितने दू ओ पड़े हैं, इनको ओ फी रखना है, sec phone to stop recording, यदि आपका phone हीले दूले कर, तो वो stop हो जाएगा, तो उसको ओन नहीं करना है, countdown इसमें 3 सेकिंड कर रखना है, और keep recording when screen is locked, इसे मालब ओ फी रखना है, ठीक है, इसमें कुछ आपको छेट खानी नहीं करनी है, और मैं आपको एक और चीज़ के बारे में बताऊंगा, language आपको select करनी है, तो आप language select कर सकते हैं, इसमें, यह देखे, आप जो shortcut की हिसकी, वो मैं आपको बता देता हूँ, जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, चाबी वाला और बैग वाला आइकन दिखाओ, इस पर जैसे आप क्लिक करते हैं, तो आप इसे camera भी on कर सकते हैं, water mark भी और skin shot भी ले सकते हैं, आपको यदि कुछ highlight करना है, जैसे मैं किसी points को किसी highlight करूँगा, तो आपको ये bruce वाला option आ रहा है, आप इस पर क्लिक करिए, और आप किसी भी color का जिसे मा लीजे, मुझे green करना है, green कर लीजे, और इस में आप जैसा circle, arrow देना चाहते हैं, arrow या circles या rectangle या square या star, किसी भी परकार का आप, या lines किसी भी तरकार का, आप select कर सकते हैं, आप इसे highlight करके इसे दिखा सकते हैं, इस application में यही man सबसे चीज है, कि हम इसमें educational वीडियो भी इसके, फ्रू बना सकते हैं, और आप किसी भी चीज के बारे में, screen recorder करके आप बता सकते हैं, क्योंकि इसमें एक, सबसे man important जो function दिया है, यही दिया है कि इसमें brush का option दिया गया है, हम उसे highlight करके, mark करके दिखा सकते हैं, तो दोस्तो, I hope यह वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर देना, और साथी बेल ऐकन को प्रेस कर देना,